जम्मु कस्मीर में विधान सबत चुनाव के लिए आज यानी 25 सितंबर को दूसरे चलन का अमद्दान हो रहा है इस चलन में कई दिगजों की किसमत दाव पर लगी हुई है इस चलन में 26 सीटों पर ओडाले जा रहे हैं जिसमें से 249 उमिदवार चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं इनमें पूर्व मुखे मंतरी उमर अब्दुला जम्मु कस्मीर कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्स तारिक हामित कर रहा और बिजेपी के बरिश नेता रविंद्र रहना पर हर किसी की नजर ठीकी है वोटिंग शुरू होने के साथ ही परदान मंतरी मोधी और लोगसभाव में बिपक्ष के निता राहूल गांधी ने जम्मु कस्मीर के लोगों से मद्दान करने की अपील की है परदान मंतरी ने वोटरों से क्या अपील की इस उसर पर पहली बार ओट डालने जा रहा है सभी युवा साथियों को मेरा अभिनंदर क्या बोले राहूल गांदी जम्मो कस्मीर में चुनाओ को लेकर राहूल गांदी ने एक्स पर पोश्ट कर कहा है कि जम्मो कस्मीर के मेरे भाईयों और बेहनों आद दूसरे चनल का मद्दान है बड़ी संक्या में निकल कर अपने हग, खुसाली और बरकत के लिए ओट करें इंडिया को ओट करें, आपसे आपका इस्टेट हुट छिनकर भाजपा सरकार ने आपका अपमान और आपके सम्मेंधानिक अधिकारों से खिलवार किया है इंडिया को दिया आपका एक एक ओट भाजपा के बनाए अन्याय के इस चक्रिव्यू को तोड़कर जम्मु कस्मीर को खुसाली की राह पर लाएगा देखे सबसे पहले आज लोगतंतर का सबसे बड़ा पर्व, सबसे बड़ा फेस्टिवल जिसमें लोग दस साल के बाद अपने मददान का अपयोग कर रहे हैं मैंने पॉलिक स्टेशन चेक किये, अभी हाइश केंटरी स्कूल में पॉलिक स्टेशन है और बड़ा अच्छा लोगों में जजबा है और लोग वोट डाल रहे हैं मैं लोगों से अपील करता हूँ कि लोग जादा से जादाद में मददान करें अपने मददान का सही उपयोग करें और फैसला करें क्योंकि लोग ही सर्वोपरिये हैं विकास के लिए वोट डाले उनको जिस तरह भी है अपना वोट डाले और रजोरी के विकास के लिए रजोरी के अमन और बाइचारे के लिए रजोरी की बेहतरी के लिए उनसे मैं अपील करता हूँ कि जादा से जादा मद्दान में वोट करें देखिए चल रहा है अभी तक तो कुछ जगहों पे मुझे मिली है कंप्लेंट्स की कहीं मशीन नहीं है जैसे दनोर में अभी मुझे फोन आ रहे हैं काफी सारी जगहों पे ईवी ए मशीन खराब है कहीं परची निकल रही है तो मैं इलेक्शन कमिशन से कहूंगा कि इस चीज जाल ले क्योंकि काफी सारी पॉलिक स्टेशन पर दो-दोसों लोग वेट कर रहे हैं तो यह थी जम्मू कस्मीर से जूड़ी हमारी रिपोर्ट आपको कैसी लगी यह रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएं साथी इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट